अयोध्या जनपद के राजकीय बालिका इंटर कॉलेज के प्रांगण में किसान मेला प्रदर्शनी व गोष्ठी का आयोजन किया गया, जिसका शुभारंभ सांसद लल्लू सिंह द्वारा दीप प्रज्वलित कर किया गया। गोष्ठी आरंभ से पूर्व उपनिदेशक कृषि डॉक्टर संजय त्रिपाठी व जिला कृषि अधिकारी ओपी सिंह ने मुख्य अतिथि को पुष्प गुच्छ एवं अंग वस्त्र भेंट कर स्वागत किया। गोष्ठी में ज़िले से करीब एक हज़ार किसानों ने भाग लेकर जैविक खेती के बारे में जानकारी हासिल की। किसानों को सांसद ने कहा कि अयोध्या ज़िले में सबसे ज़्यादा कैंसर के मरीज़ हैं, जिसका मुख्य कारण रासायनिक पदार्थों द्वारा खेती की जा रही है, जिससे निपटने के लिए हमें अब जैविक पदार्थों व उपकरणों की मदद से किसान बनकर खेती करनी होगी। उन्होंने कृषि विभाग को भी निर्देशित किया। विभागीय अधिकारी और वैज्ञानिक गाँव में जाकर किसान गोष्ठी व पंचायत के माध्यम से छोटे किसानों को भी जैविक खेती का महत्व बताएँ और उन्हें जैविक खाद के लिए प्रेरित करें। वहीं उपनिदेशक कृषि डॉक्टर संजय ने इसके लिए सरकार व सांसद को संतुष्ट किया कि इस पर विभाग पहले से ही काम कर रहा है, जो वर्तमान में भी जारी रहेगा। इस विषय पर सांसद ने कहा कि अगर विभाग इसकी सारणी बनाकर हमें भेजे तो हम भी किसानों को उक्त गोष्ठी में भेजने का काम कर उन्हें भी लाभ दिलवा सकेंगे। वहीं किसानों को जैविक खेती के बारे में कृषि वैज्ञानिक प्रवीण मिश्रा ने कम शब्दों में सभी जानकारी को उनके बीच बांटने का काम किया, जिसे किसानों ने भी सुनकर उस पर अमल भी करने का भरोसा दिलाया। इस मौके पर सांसद ने जैविक खेती को लेकर एक लोगो भी जारी किया। गोष्ठी में कृषि विभाग केंद्र मसौधा के कृषि वैज्ञानिक Praveen Mishra, doctor Vinay Chaurasia, doctor Ramgopal, doctor Vindeshwari सहित हज़ारों परंपरागत किसान उपस्थित रहे। गोष्ठी के बाद किसानों ने मेले में लगे स्टॉल्स पर भी जाकर जैविक खेती में उपयोग होने वाले पदार्थों की जानकारी ली।
ये परंपरागत कृषि विकास योजना जो इस जनपद में संचालित है विगत दो वर्षों से, और इसी कार्यक्रम के तहत जो है ये कार्यक्रम का आयोजन जो है सिम्फेड कराई है। सिम्फेड जो है सिक्किम की एक एनजीओ है, जो यहाँ पे जो हमारे पंद्रह क्लस्टर हैं, पंद्रह क्लस्टर में लगभग साढ़े पाँच सौ किसान हैं, जिनको परंपरागत कृषि विकास करने के लिए जो भी संसाधन है उन संसाधनों को ये उपलब्ध कराती है और उपलब्ध कराते हुए इनको जीवामृत, बीजामृत, घन जीवामृत, दसपर्णी इत्यादि बनाने का काम करती है। तो ये सब सिखा करके, सब बता करके जो है इन किसानों को जागरूक कर रही है और ये किसान जो भी प्रोड्यूस अपना उत्पन्न कर रहे हैं, उत्पादित कर रहे हैं, इनको जो है सर्टिफिकेट इनको मिलता है, ये सर्टिफिकेशन इनका कराती है और सर्टिफिकेशन करा देती है। तो ये उत्पाद जो होगा, जब इस पर एक लेबल चस्पा हो जाएगा कि ये जैविक उत्पाद है, तो इनके उत्पाद को जो है मार्केट में अच्छी कीमत मिलेगी और यहाँ के किसानों का जो रहन सहन का स्तर है उसमें गुणवत्तापूर्वक सुधार भी होगा।
देखते रहिए DB BHARATI SAMACHAR, नजर हर खबर पर।